हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रीति यादव स्वागत करती हूं आपका हमारी एक और नई वीडियो में। आज हम जानेंगे कि pregnancy ke shuruati lakshan kya hote hain, क्योंकि pregnancy के पहले महीने में प्रेग्नेंट महिला को बॉडी में कई तरह के चेंजेस होने लगते हैं। इन चेंजेस के बारे में सही जानकारी ना होने की वजह से कई बार प्रेग्नेंट महिलाओं को घबराहट और स्ट्रेस भी हो जाता है। इसलिए मैं आज आपको उन चेंजेस के बारे में बताऊंगी जो आपकी pregnancy को पक्का करती हैं, जिससे आपको हंड्रेड परसेंट पता चल जाए कि आप प्रेग्नेंट हैं। तो फ्रेंड्स, pregnancy के शुरुआती समय में गर्भवती महिला को अपना शरीर पहले से ज्यादा फूला हुआ लग सकता है और उसे अपनी पीठ का हिस्सा थोड़ा अकड़ा हुआ भी फील हो सकता है। इसके अलावा आपकी बॉडी में एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ने और ब्रेस्ट के ग्लैंड्स में चेंजेस होने के कारण आपके ब्रेस्ट का आकार भी बढ़ सकता है और साथ ही साथ आपके शरीर में प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन हार्मोन का लेवल बढ़ने से आपके निप्पल का रंग ज़्यादा काला और बड़ा हो जाता है और आपके ब्रेस्ट कड़े हो जाते हैं और उनमें हल्का हल्का दर्द भी होने लगता है। इस दौरान आपके ब्रेस्ट में थोड़ी बहुत सूजन आ सकती है, लेकिन जरूरी नहीं है कि ये सभी लोगों के साथ हो। इसके अलावा अगर आपको अपनी ओव्यूलेशन के एक वीक या दस दिन के बीच में स्पॉटिंग होती है तो ये आपके यूट्रस में बेबी के इम्प्लांटेशन का संकेत भी हो सकता है। नेक्स्ट है कि इस टाइम प्रेग्नेंट महिला के प्राइवेट पार्ट से ज़्यादा डिस्चार्ज भी हो सकता है और इस समय आपको सुबह सुबह जी मचलाने, उल्टी आने, चक्कर आने ऐसी भी प्रॉब्लम्स आपको हो सकती हैं। इससे निपटने के लिए आप नींबू पानी पी सकती हैं, नारियल पानी पी सकती हैं, या फिर इस समय आपको खान पान से जुड़ी चॉइसेस और पसंद में भी बदलाव आ सकता है। आप कोई ऐसी चीज़ खाना शुरू कर सकती हैं जो आपको उससे पहले पसंद ही नहीं थी। इस दौरान आपको बार बार भूख भी लग सकती है। इसके अलावा इस महीने में आपको पीरियड्स नहीं आएंगे। इसे pregnancy की शुरुआती होने का सबसे सटीक संकेत माना जाता है। दरअसल किसी महिला के प्रेग्नेंट होते ही उसकी बॉडी में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन बनना स्टार्ट हो जाता है। इस हार्मोन की वजह से आपके पीरियड्स भी बंद हो जाते हैं और जब आपके यूट्रस में अंडा फर्टिलाइज होता है तब कंसीव करने वाली महिला को हल्की ब्लीडिंग हो सकती है, उसको क्रैम्प्स फील हो सकते हैं। ये लक्षण दिखने पर आप पक्का श्योर हो जाएं कि आप प्रेग्नेंट हो चुकी हैं। इसके अलावा pregnancy के शुरुआती लक्षणों में एक आपको थकावट होना भी स्टार्ट हो जाता है। इसमें बिना कुछ किए ही आप ऐसा फील करेंगी कि आप बहुत ज़्यादा थक चुकी हैं। इस दौरान आपको सोने में भी प्रॉब्लम आ सकती है और हो सकता है कि आपको नींद भी ना आए। नेक्स्ट है कि आपकी बॉडी में प्रोजेस्ट्रॉन हार्मोन का लेवल बढ़ने की वजह से pregnancy के शुरुआती समय में प्रेग्नेंट महिला को बार बार यूरिन करने की भी प्रॉब्लम हो सकती है, जिसकी वजह से आपको पूरे दिन बाथरूम आना जाना करना पड़ सकता है।
और अगर आपको अपनी बॉडी में ये सारे लक्षण नजर आते हैं तो आपको जल्दी से जल्दी pregnancy टेस्ट कर लेना चाहिए। इसके लिए आप घर पर खुद से pregnancy किट से pregnancy टेस्ट कर सकते हैं। आपको ये किट आसानी से बाजार में मिल सकती है, किसी भी मेडिकल स्टोर पे आपको मिल जाएगी। वैसे तो आजकल बाजार में कई तरह की pregnancy किट मिलती है जिसकी मदद से खुद ही pregnancy की जांच की जा सकती है। इसके लिए pregnancy टेस्ट किट से आप pregnancy की जांच करने के लिए सुबह के पहले यूरिन को एक छोटे से कटोरे में लेकर pregnancy टेस्ट किट के साथ दिए गए ड्रॉपर से कुछ बूंदें उसकी दी गई टेस्ट वाली जगह पर बने खांचे में डालें, जिसके बाद आप पाँच मिनट तक वेट करें। इसके बाद आपको एक या दो हल्की या गहरी गुलाबी लाइंस दिखाई देंगी। अगर एक गुलाबी लाइन है तो इसका मतलब है कि आप प्रेग्नेंट नहीं हैं, लेकिन अगर आपको दो गुलाबी लाइंस दिखती हैं तो आप प्रेग्नेंट हैं, जिसके बाद आप डॉक्टर से अपॉइंटमेंट बुक कर आगे की प्लानिंग भी कर सकती हैं। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को आप अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अगर आपके पास कोई सवाल है तो हमसे ज़रूर पूछें। हम वीडियो लाइव होने के एक घंटे के अंदर आए सभी सवालों के जवाब देने की पूरी कोशिश करेंगे। चलिए अब मैं आपसे विदा लेती हूँ। अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए खुश रहिए, स्वस्थ रहिए।